दोस्तों छोटी छोटी पाँच कहानियाँ लेकर के आया हूँ, जिसे हम लघु कथा भी कहते हैं। सर में भयंकर दर्द था, सो अपने परिचित केमिस्ट की दुकान में सरदर्द की गोली लेने रुका। दुकान पर नौकर था, उसने मुझे गोली का पत्ता दिया। तो उससे मैंने पूछा, साहब कहाँ गए हैं? तो उसने कहा, साहब के सर में दर्द था, सो सामने वाली दुकान में कॉफ़ी पीने गए, अभी आते होंगे। मैं अपने हाथ में लिए उस दवाई के पत्ते को देखने लगा। एक दूसरी लघु कथा। माँ का ब्लड प्रेशर और शुगर बढ़ा हुआ था, सो सवेरे सवेरे उन्हें लेकर अपने उन्हीं के पुराने डॉक्टर के पास लेकर के गया और क्लिनिक से बाहर उनके गार्डन का नज़ारा दिख रहा था, जहाँ डॉक्टर साहब योग और व्यायाम कर रहे थे। मुझे करीब 45 मिनट इंतज़ार करना पड़ा। कुछ देर में डॉक्टर साहब अपना नींबू पानी लेकर क्लिनिक आए और माँ का चेकअप करने लगे। उन्होंने मम्मी से कहा, आपकी दवाइयाँ बढ़ानी पड़ेगी। और एक पर्चे पर करीब पाँच या छह दवाइयों के नाम लिखे। उन्होंने माँ को दवाइयाँ रेगुलर रूप से खाने की हिदायत भी दी। बाद में मैंने उत्सुकतावश उनसे पूछा कि क्या आप बहुत समय से योग कर रहे हैं डॉक्टर साहब? तो उन्होंने कहा, पिछले पंद्रह साल से योग कर रहा हूँ और ब्लड प्रेशर और अन्य बहुत सी बीमारियों से बचा हुआ हूँ। मैं अपने हाथ में लिए हुए माँ के उस पर्चे को देख रहा था, जिसमें उन्होंने ब्लड प्रेशर और शुगर कम करने की कई दवाइयाँ लिख रखी। ऐसी ही एक और कहानी दोस्तों। अपनी बीवी के साथ ब्यूटी पार्लर गया। मेरी बीवी को हेयर ट्रीटमेंट कराना था, क्योंकि उनके बाल काफ़ी खराब हो चले थे। रिसेप्शन में बैठी लड़की ने उन्हें कई तरह के पैकेज बताए और उनके फ़ायदे भी। पैकेज 1200 से लेकर 3000 तक के थे। कुछ डिस्काउंट के बाद मेरी बीवी को उन्होंने तीन हज़ार रुपए वाला पैकेज चौबीस सौ में कर दिया। हेयर ट्रीटमेंट के समय जब उनका ट्रीटमेंट करने वाली लड़की के बालों से अजीब सी खुशबू आ रही थी तो मैंने उससे पूछ लिया, आपने क्या लगा रखा है? कुछ अजीब सी खुशबू आ रही है। तो उसने कहा कि उसने सर में, उसने तेल में मेथी और कपूर मिलाकर रखा है। इससे बाल सॉफ्ट हो जाते हैं और जल्दी बढ़ते हैं। मैं अपनी बीवी की शक्ल देख रहा था जो चौबीस सौ रुपए में अपने बाल अच्छे कराने आई थी। इसी तरह एक और छोटी सी कहानी। मेरी रईस कजीन, जिसका बड़ा डेयरी फार्म है, उसके फार्म पर जाना हुआ मेरा। फार्म में करीब डेढ़ सौ विदेशी गाय थी, जिनका दूध मशीनों द्वारा निकालकर प्रोसेस किया जा रहा था।
एक अलग हिस्से में दो देसी गाय हरा चारा खा रही थी। पूछने पर बताया कि उनके घर पर उन गायों का दूध नहीं आता जो विदेशी हैं, जिनका दूध उनके डेयरी फार्म से सप्लाई होता है। बल्कि परिवार के इस्तेमाल के लिए इन दो देसी गायों का दूध, दही और घी इस्तेमाल होता है। मैं उन लोगों के बारे में सोच रहा था जो ब्रांडेड दूध को बेस्ट मानकर खरीदते हैं।